Hello students, how are you? Good morning to everyone. Welcome to the session Anatomy of Flowering Plants Lecture 7. कैसे हैं आप सब लोग? आज हम पढ़ने वाले हैं एनाटॉमी ऑफ मोनोकॉट Leaf. कल हमने पढ़ा था anatomy of dicot stem, monocot stem and dicot leaf. तो आज हम कंटिन्यू करेंगे एनाटॉमी ऑफ मोनोकॉट Leaf. कैसे आप सब लोग गए? सबको बुला लो क्लास के लिए कि क्लास शुरू हो चुकी है, सुबह के 9 बज चुके हैं, Simran Ma'am आ चुकी है और अब पढ़ने का टाइम है, है ना बच्चे? ठीक है, तो जो बच्चे मुझे नहीं जानते हैं, जो बच्चे आज नए हैं, उनको मैं बता दूं कि मेरा नाम है सिमरन विनायक। मैंने मास्टर्स किया है बच्चे बायोमेडिकल रिसर्च में। मुझे 3 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है। 35 रैंक आया था मेरा C S I R NET में एंड iit jam में 110। मैंने बहुत सारे बच्चों को स्कूल और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर किया है। ठीक है, तो अगर आप चाहते हैं कि आपके सपने पूरे हों, अगर आप चाहते हैं कि आपके 100 ऑन 100 आए biology में, या फिर आप कोई भी एग्ज़ाम जो आप प्रिपेयर कर रहे हैं उसमें आपकी मदद हो, हम आपको आपके सपने अचीव करने में मदद करें, तो इसलिए आप जल्दी से सबको बुला लीजिए और ख़ुद भी हर दिन क्लासेस अटेंड कीजिए लाइव स्कूल डेली पर। ये जो लाइव स्कूल डेली है बच्चे, ये सारी टीचर्स टाइमली आती हैं आपका स्कूल लेने के लिए, राइट। घर पर रहिए और सुरक्षित रहिए। चलो बच्चे, अब है टेलीग्राम ऐप। आपको क्या करना है, टेलीग्राम ऐप पर लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, हमें ज्वाइन करना है ताकि आपको सारी अपडेट्स मिल जाएं स्पेशल क्लासेस के बारे में, प्लस क्लासेस के बारे में और यूट्यूब क्लासेस के बारे में। ठीक है, unacademy सब्सक्रिप्शन उन बच्चों के लिए है जिन्हें हमारे साथ जुड़ना है, जिन्हें अपने सपने साकार करने हैं हमारे साथ पढ़ के। जो प्लस के बच्चे होते हैं उनकी डबल डबल रिवीजन हो जाती है, वो यूट्यूब पर भी पढ़ते हैं और प्लस पर भी पढ़ते हैं। प्लस पर उनके सारे डाउट्स क्लियर होते हैं, उनके सारे questions, homeworks, DPPs, daily practice papers, बहुत सारी सुविधाएं मिलती हैं प्लस पर। और वो जो सुविधाएं हैं वो आपको तब मिलती हैं जब आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं। बहुत ही नॉमिनल प्राइस है गाइस सब्सक्रिप्शन उन बच्चों के लिए जो प्लस क्लासेस लेना चाहते हैं। और ये जो प्लस क्लासेस हैं बच्चे, बहुत ही बहुत ही बहुत ही मज़ेदार होती हैं क्योंकि टीचर आपके साथ लाइव इंटरेक्शन करता है, आपको सेल्फ स्टडी के साथ साथ आपको क्वेश्चंस दिए जाते हैं होमवर्क्स के लिए, आपके साथ you know एक कनेक्शन बना रहता है 24 घंटे। ठीक है, तो जो 1 मंथ, 3 मंथ्स, 6 मंथ्स एंड 12 मंथ्स का है वो बेस्ट है 6 मंथ्स और 12 मंथ्स का, क्योंकि 6 मंथ्स और 12 मंथ्स में क्या होगा बच्चे, आप हमारे साथ पूरा कोर्स कर पाएंगे और मिनिमम प्राइस है, राइट गाइस। तो ये ऐसे प्राइस डिसाइड किया गया है कि हर एक बच्चा गांव-गांव में इसको अफोर्ड कर सके।
Simran live code apply करेंगे तो आपको 10% ऑफ मिलेगा। मेरा रेफरल कोड हमेशा याद रखना, मेरा नाम है सिमरन, तो कोड है सिमरन लाइव, ठीक है। अगर आप ये रेफरल कोड अप्लाई करते हैं तो इसका मतलब है कि आप मेरे को डायरेक्टली सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं आपको कैसे सपोर्ट करूंगी? 10% ऑफ देके बच्चे, you will get 9000 rupees for 6 months and 11,250 for 12 months. आपको सिर्फ इतना पे करना है, that is less than 1000 rupees per month, right guys? ठीक है, चलो अब शुरू करते हैं एनाटॉमी ऑफ मोनोकॉट Leaf, ठीक है। I hope you guys are ready. जो मोनोकॉट Leaf है, आपके दिमाग में जैसे ही मोनोकॉट आते हैं तो क्या आना चाहिए? आपके दिमाग में आना चाहिए monocot grasses, wheat, maize, sugarcane, और क्या आना चाहिए? राइस, बैम्बू, कोकोनट, ये सब मोनोकॉट्स हैं। Do you agree guys? Do you agree that all of these are monocots, है ना, राइट? तो सारी ग्रासेस, सारे वीट, राइस, मेज, कोकोनट, है ना, शुगर केन, ये सब, बैम्बू, ये सब मोनोकॉट हैं। तो मोनोकॉट की लीव्स कैसी होती हैं? मोनोकॉट की लीव्स बच्चे पैरेलल वेनेशन होती है। ये आपने मॉर्फोलॉजी में पढ़ लिया, आपने पढ़ लिया कि पैरेलल वेनेशन होती है, आपने पढ़ लिया कि जो Leaf बेस होता है वो शीथ की तरह होता है जो ऑलमोस्ट आधी या पूरी स्टेम को कवर करता है, है ना, वेन्स पैरेलल होती हैं, ये सब आपने पढ़ लिया, ठीक है, है ना। पर अब आप क्या पढ़ने जा रहे हैं? अब आप इंटरनल स्ट्रक्चर पढ़ने जा रहे हैं कि असली में इंटरनल स्ट्रक्चर क्या होता है। जब आप नोटिस करेंगे मोनोकॉट और डाइकॉट Leaf को, तो आप एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ नोटिस करेंगे कि डाइकॉट Leaf जो है वो स्टेम के परपेंडिकुलर है। देख सकते हैं आप, ये स्टेम है और ये परपेंडिकुलर Leaf जा रही है। तो इसके दो सरफेसेस हैं, एक लोअर एपिडर्मिस और एक अपर एपिडर्मिस, है ना, राइट। तो लोअर एपिडर्मिस सनलाइट को इतना एक्सपोज नहीं है जितना अपर एपिडर्मिस है। कल हमने बात की थी डाइकॉट में दो सरफेसेस होते हैं। अपर एपिडर्मिस को क्या बोलते हैं बच्चों? अपर एपिडर्मिस को बोलते हैं एडेक्सियल एपिडर्मिस, है ना, बोला था ना कल, एडेक्सियल एपिडर्मिस। और लोअर एपिडर्मिस को क्या बोलते हैं? एबेक्सियल एपिडर्मिस। क्या बोलते हैं? अबेक्सियल एपिडर्मिस, ठीक है। तो एक बात बताओ, एडेक्सियल और एबेक्सियल में क्या फर्क था? ऊपर की तरफ स्टोमेटा कम थे, नीचे की तरफ स्टोमेटा ज्यादा थे, क्यों? ताकि कम से कम ट्रांसपीरेशन हो। मोनोकॉट में ऐसा नहीं होता। मोनोकॉट में देखो Leaf कैसी है, Leaf थोड़ी parallel to the stem axis है, देखो parallel to the stem axis है। अगर पैरेलल होगी तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, it is growing like this, है ना, both are equally expose to sunlight, right. तो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ स्टोमेटा होता है on both the surfaces, adaxial also, abaxial also, ठीक है। क्या आपको ये चीज समझ आ रही है? एडेक्सियल मतलब डॉर्सल, अबेक्सियल मतलब बिलो, बिलो मतलब वेंट्रल, ठीक है। तो डाइकॉट में कैसी Leaf थी गाइस? डाइकॉट की Leaf को हम क्या बोल रहे थे? डॉर्सी वेंट्रल Leaf बोल रहे थे ना, डॉर्सी वेंट्रल Leaf, कि डॉर्सल और वेंट्रल सरफेस बिल्कुल अलग थे। दिमाग में अब तक ना छप जानी चाहिए फोटो डाइकॉट Leaf की, छप गई आपके दिमाग में?
हाँ, छप गई आपके दिमाग में डाइकॉट और मोनोकॉट की Leaf? मोनोकॉट की अभी समझाती हूँ। डाइकॉट की Leaf याद आ रही है? Upper epidermis, lower epidermis, palisade parenchyma, spongy parenchyma and vascular bundles, right. अब मोनोकॉट Leaf को देखते हैं। यह है आपकी डाइकॉट Leaf. देखिए डाइकॉट Leaf को कल हमने किया था रिवीजन के तौर पर, एडेक्सियल एपिडर्मिस, अबेक्सियल एपिडर्मिस, और दोनों में क्यूटिकल होगा, दोनों की सरफेसेस पे क्यूटिकल होगा। क्यूटिकल क्यों होगा? ताकि ट्रांसपिरेशन कम से कम हो। अपर एपिडर्मिस में आपको स्टोमेटा कम मिलेंगे या नहीं मिलेंगे? लोअर एपिडर्मिस में आपको स्टोमेटा ज्यादा मिलेंगे। क्यों? ताकि ट्रांसपिरेशन कम से कम हो, ठीक है। ग्राउंड टिश्यू में आपको क्या मिलेगा? दो टाइप के mesophylls, palisade and spongy. Spongy में ढेर सारी एयर कैविटीज हैं ताकि एयर यहाँ पे ट्रैप हो सके और जो सेल्स हैं वो सी ओ टू यूटिलाइज करके फोटोसिंथेसिस कर सके, राइट। तो पैलिसेड जो होते हैं वो टाइटली पैक्ड क्लोरेनकाइमा सेल्स हैं। What is chlorenchyma? Parenchyma having chloroplast. और स्पॉन्जी थोड़े लूजली पैक्ड है, बहुत सारी इंटरसेलुलर स्पेस है, ठीक है। और वैस्कुलर बंडल तो होगा ही। वैस्कुलर बंडल कैसा होगा बच्चे? कॉन्जॉइंट, है ना, कोलैटरल, ठीक है। कॉन्जॉइंट कोलैटरल मतलब जाइलम और फ्लोएम। बच्चे जाइलम बाहर की तरफ है और फ्लोएम अंदर की तरफ है, ठीक है। और ये क्लोज होंगे। Leaf में कोई सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती, Leaf में कोई सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती। कभी Leaf ऐसे चौड़ी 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 होती है, देखिए नहीं ना, Leaf वैसी की वैसी रहती है। तो Leaf में कोई कैम्बियम नहीं होता बच्चे, ठीक है। जाइलम और फ्लोएम होगा और बंडल शीथ सेल्स होंगे। बंडल शीथ सेल्स हमेशा क्या होंगे? वैस्कुलर बंडल को सराउंड करेंगे, ठीक है guys. Have you all understood? Raise your hands who all have understood. Dicot leaf की रिवीजन हो गई। Raise your hands who all have understood. अब हम बात करते हैं मोनोकॉट Leaf की। मोनोकॉट Leaf में क्या होगा बच्चे? अपर एपिडर्मिस और लोअर एपिडर्मिस दोनों में स्टोमेटा होंगे। ये एक फर्क है। अपर एपिडर्मिस में भी स्टोमेटा होंगे, लोअर एपिडर्मिस में भी स्टोमेटा होंगे। तो मैं इसको मोनोकॉट Leaf को क्या बोल सकती हूँ? आइसोबाइलेटरल Leaf. क्या बोल सकती हूँ? आइसोबाइलेटरल Leaf बोल सकती हूँ कि नहीं बोल सकती? क्योंकि दोनों के एपिडर्मिस पे इक्वल स्टोमेटा होंगे ऑलमोस्ट, ठीक है। अनन्या, कंचन, तनीषा, सत्यम, ये चीज समझ आई? Very good. तो अपर और लोअर में आपको दोनों जगह एपिडर्मिस में स्टोमेटा दिख रहे हैं, क्यूटिकल दोनों तरफ दिखेंगे ऑब्वियसली दोनों एपिडर्मिस पे, राइट, है ना। अब, अब क्या आपको कोई पैलिसेड या स्पॉन्जी सेल्स दिख रहे हैं यहाँ पर? नहीं, नहीं दिख रहे ना। यहाँ पे जो मीजोफिल सेल्स हैं उनमें कोई डिफरेंशिएशन नहीं है कि कोई पैलिसेड होगा कि कोई स्पॉन्जी होगा। तो इसका जो ग्राउंड टिश्यू है, मतलब आपको मीजोफिल सेल्स एक जैसे दिखेंगे सारे, ठीक है, ओके। एक जैसे क्यों दिख रहे हैं? क्योंकि आपको ये पता है यहाँ पे कोई पैलिसेड और स्पॉन्जी नहीं है। वैस्कुलर बंडल्स होंगे, ठीक है, ऑलमोस्ट इक्वल साइज के। क्यों? क्योंकि पैरेलल वेन्स है। रेटिकुलेट में तो ऐसा था ना, रेटिकुलेट में ऐसी Leaf थी, तो छोटी छोटी वेन्स भी थी, छोटी छोटी वेन्स में छोटे छोटे वैस्कुलर बंडल होंगे, राइट। पर पैरेलल में क्या है, पैरेलल में सारी ऑलमोस्ट मिडरिब के सेम आती हैं, तो वेन्स जो होती हैं वो वैस्कुलर बंडल रिप्रेजेंट करती हैं। अब वैस्कुलर बंडल जो होगा वो इक्वल साइज का होगा ऑलमोस्ट, ठीक है, ओके फाइन। तो ये चीज़ समझ आती है। ये छोटे छोटे पॉइंट्स आपको नोटिस करने हैं, आपको पिक्चर से ही समझना पड़ेगा सब कुछ। क्यूटिकल है, अपर एपिडर्मिस है उसमें स्टोमेटा है, लोअर एपिडर्मिस है उसमें स्टोमेटा है, ठीक है। और वैस्कुलर बंडल कैसा होगा, ऑब्वियसली वैस्कुलर बंडल क्लोज्ड होगा, कोलैटरल होगा, कंजॉइंट, कोलैटरल, है ना। जाइलम बाहर की तरफ, फ्लोएम अंदर की तरफ, जाइलम अपर एपिडर्मिस की तरफ, टुवर्ड्स अपर एपिडर्मिस, है ना। Xylem is towards upper epidermis and phloem towards lower epidermis, ठीक है, okay. And vascular bundles are surrounded by bundle sheath cells. ये bundle sheath cells parenchymatous cells होते हैं, ठीक है। यहाँ पर पैरेन्काइमेटस सेल्स हैं, बंडल शीथ सेल्स, ठीक है। बंडल शीथ सेल्स क्या करते हैं बच्चे, सोचो, अगर जाइलम वाटर ट्रांसपोर्ट कर रहा है, वो वाटर मीसोफिल सेल्स तक जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, कैसे जाएगा? बंडल शीथ सेल्स से। तो बंडल शीथ सेल्स क्या करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करते हैं, फोटोसिंथेसिस में हेल्प करते हैं, जो मैं आपको सी फोर साइकिल में पढ़ाऊंगी फोटोसिंथेसिस में, ठीक है, ओके। तो जाइलम है, फ्लोएम है। जाइलम देखो ऊपर की तरफ है, फ्लोएम नीचे की तरफ, तो xylem is towards upper epidermis, phloem towards lower epidermis, ठीक है guys. Okay everybody, have you guys understood? Parallel obviously प्रकृति मोनोकॉट में होगी ना, ये तो मॉर्फोलॉजी में हमने पढ़ा था कि पैरेलल वेनेशन होती है मोनोकॉट Leaf में, रेटिकुलेट वेनेशन होती है डाइकॉट Leaf में, राइट, ठीक है। Have you guys understood this? पक्का ये पूरा समझ आ गया? एक और बात हमने पढ़ा था कि जो स्टोमेटा होता है मोनोकॉट Leaf में, it is guarded by what shape of cells? Monocot leaf में गार्ड सेल्स इस शेप के होते हैं, डम्बल शेप के होते हैं। पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? जब हम एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम पढ़ रहे थे हमने आपको बताया था कि जो गार्ड सेल्स हैं वो कौन सी शेप के हैं, डम्बल शेप के हैं। तो stomata is guarded by dumbbell shape cells, okay fine. Dicot में किडनी बीन, मोनोकॉट में डम्बल, ठीक है। तो आपको माइक्रोस्कोप के नीचे ऐसा दिखता है, upper epidermis, lower epidermis, vascular bundles और ग्राउंड टिश्यू जो है मीसोफिल सेल से बना है। आ गया सबको समझ? Has everybody understood? Very good, very good, ठीक है। अब हम एक एक करके सारा कुछ जो मैंने आपको पढ़ाया है वो रीड आउट करेंगे, ठीक है, ताकि ये आपके नोट्स के लिए बच्चे। तो सिंगल लेयर है, एडेक्सियल एंड एबेक्सियल, है ना, दोनों में स्टोमेटा होंगे एपिडर्मिस में ऑब्वियसली, तभी आइसोबाइलेटरल Leaf बोल रहे हैं। थिक क्यूटिकल होगा, है ना, और mesophyll is not differentiated into palisade and spongy. Very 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 important, ठीक है, ओके। आपको डायग्राम्स आ जाने चाहिए अब तक बनाने। वैस्कुलर बंडल कैसे होंगे बच्चे? अच्छा, जो मेन वेन होगी ना, ये पैरेलल Leaf है, है ना, जो मेन वेन होगी उसके बड़े बड़े वैस्कुलर बंडल होंगे और बाकी सबके छोटे होंगे पर इक्वल साइज होगा। ये जो साइड में जा रही है इन सबके इक्वल साइज होगा, ठीक है, फाइन। तो वैस्कुलर बंडल्स कोलैटरल और क्लोज्ड होते हैं। कोलैटरल का मतलब सेम रेडियस पर, एक जाइलम एक फ्लोएम, है ना। क्लोज्ड मतलब कोई कैम्बियम नहीं है, डाइकॉट में भी ऐसा ही था, ठीक है। और वैस्कुलर बंडल्स के अराउंड पैरेन्काइमेटस बंडल शीथ सेल्स हैं। Okay guys, I think you guys have understood. Have you understood? सब बताइए, सबको समझ आ गया है? मेंटी होगा अजय, मेंटी होगा, मैंने प्रॉमिस किया था, पर ध्यान से सुन लीजिए, मेंटी पूरे अभी तक जितना पढ़ा है उसके टॉपिक से होगा, ठीक है। अब बात करते हैं बुलीफॉर्म सेल्स की। Guys, guys, bullying is very bad, ठीक है, bullying is very bad but studying bulliform cells is very important and good, ठीक है। तो बुलीफॉर्म सेल्स के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो बच्चे जो ग्रासेस होती हैं, आपने देखा है कभी भी ग्रासेस को जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो ग्रासेस इनफोल्ड हो जाती हैं। इनफोल्ड मतलब कभी देखा है आपने, कर्ल इनवर्ड्स, दे कर्ल इनवर्ड्स ऐसे, है ना, ग्रासेस ऐसे कर्ल हो जाती है ना इनवर्ड्स, राइट गाइस। तो ये जो कर्लिंग ऑफ इनवर्ड्स होता है ये किस वजह से होता है? These are special cells called as bulliform cells. बहुत ही स्पेशल सेल्स होते हैं बुलीफॉर्म सेल्स। यहाँ पर ये रहे बुलीफॉर्म सेल्स। ये जो बुलीफॉर्म सेल्स है ना बच्चे, ये एम्प्टी सेल्स होते हैं, ठीक है, एम्प्टी लार्ज कलरलेस सेल्स होते हैं अपर एपिडर्मिस में। कहाँ मिलेंगे आपको? अपर एपिडर्मिस में, ठीक है। ये चीज समझ आई? पर करते क्या है ये? ये ना जब बहुत ज़्यादा वाटर स्ट्रेस कंडीशंस होती है, मतलब ह्यूमिडिटी बहुत कम है, धूप बहुत ज़्यादा है, गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो ये क्या करेंगे, Leaf को कर्ल कर लेंगे। जब ये Leaf को कर्ल कर लेंगे तो ट्रांसपीरेशन कम से कम होगा, राइट। तो देखिए, जब अब मैं दो, दो चीज़ें बना रही हूँ, ठीक है, I am making two things. जब कंडीशंस नॉर्मल हैं, जब कंडीशंस नॉर्मल है तो Leaf ऐसे सीधी होगी, ठीक है, पर जब कंडीशंस नॉर्मल नहीं है Leaf ऐसे कर्ल हो जाएगी, ठीक है। वाटर स्ट्रेस की कंडीशंस में Leaf कर्ल हो जाएगी। ये क्यों होएगी कर्ल? क्योंकि ये जो बुलीफॉर्म सेल्स है ये मोटर सेल्स है, ये अंदर की तरफ ऐसे हो जाएंगे, ठीक है, ऐसे। और आपको एक बहुत खूबसूरत बात बताऊं, बहुत ही खूबसूरत बात है। देखिए, जब, जब हवा में ढेर सारे वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, जब हवा में ढेर सारे वाटर मॉलिक्यूल्स हैं तो आराम से क्या हो सकता है, आराम से डिफ्यूज हो सकता है, right. What can happen is, पानी कम से कम लूज होगा, ट्रांसपीरेशन कम से कम होगी, वाटर स्ट्रेस कंडीशन नहीं है, पानी कम से कम लूज होगा, ठीक है। तो बुलीफॉर्म सेल्स बिल्कुल सीधे रहेंगे।
Leaf भी बिल्कुल सीधी रहेगी, ठीक है। पर जब कंडीशंस फेवरेबल नहीं है, ठीक है, जब कंडीशंस फेवरेबल नहीं है तो ये इनकर्ल हो जाएगा ताकि सरफेस एरिया कम एब्जॉर्ब्ड हो, सर, सर, सरफेस एरिया कम से कम दिखा रहे, राइट, कम से कम, और कम से कम होगा तो सरफेस एरिया कम होगा तो ट्रांसपीरेशन भी कम होगा, और साथ में ज़्यादा से ज़्यादा वाटर मॉलिक्यूल्स इसके बीच में ट्रैप हो जाएंगे। जब ऐसी चीज़ में ऐसे आप कर दोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा वाटर मॉलिक्यूल्स ट्रैप हो जाएंगे ना, राइट। तो बुलीफॉर्म सेल्स क्या कर रहे हैं? बुलीफॉर्म सेल्स ज़्यादा से ज़्यादा वाटर मॉलिक्यूल्स अपने अंदर बंद कर रहे हैं, ठीक है, वाटर स्ट्रेस कंडीशंस को फाइट कर रहे हैं। Have you guys understood this? आप सबको समझ आई ये बात पक्का? किट्टू, अनन्या, सबको समझ आ गई? तो ग्रासेस में बुलीफॉर्म सेल्स होते हैं और वो कर्लिंग करते हैं लीव्स की जब वाटर स्ट्रेस कंडीशंस होती हैं। Have you guys understood? Very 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 important. आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब जब बुलीफॉर्म सेल्स ने पानी एब्जॉर्ब कर लिया, टर्जिड है, तब तो Leaf ऐसे होगी, पर जब टर्जिड नहीं है, जब पानी की कमी है, ठीक है, तो वो ऐसे मिनिमाइज करने के लिए ऐसे हो जाएंगे, ठीक है। When they are flaccid due to water stress they make leaves curl inwards to minimize the water loss, ठीक है, ओके, समझ आ गया। तो अब सिंपल सा टेबल बनाना है, dicot leaf and monocot leaf में आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। आपको मार्क्स cbse में थ्री मार्क्स का आ सकता है, I am sure three marks का पक्का आ सकता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, dicot leaf and monocot leaf. Dicot leaf dorsiventral leaf है, तो अपर एपिडर्मिस में स्टोमेटा नहीं होंगे, सिर्फ लोअर एपिडर्मिस में होंगे, तो इसको बोलते हैं हाइपोस्टोमैटिक। क्या बोलते हैं? हाइपो, हाइपो मतलब लोअर सरफेस पे ही है stomata, only lower surface has stomata. Okay, monocot leaf is amphistomatic. Amphistomatic क्या होता है बच्चे? कि स्टोमेटा दोनों सरफेसेस पर हैं, अपर भी और लोअर भी, ठीक है। डाइकॉट Leaf में मतलब सिर्फ lower surface, monocot leaf upper and lower दोनों। इसमें गार्ड सेल्स कैसे होंगे डाइकॉट में? Kidney shape. Guard cells will be kidney shape. और मोनोकॉट Leaf में गार्ड सेल्स कैसे होंगे? डम्बल शेप। तो किडनी शेप मतलब ऐसे, राइट, और इसमें डम्बल शेप ऐसे, ठीक है, okay. Epidermis of dicot doesn't have bulliform cells. Bulliform cells नहीं होते डाइकॉट में, मोनोकॉट में होते हैं क्योंकि उसमें बहुत सारा स्टोमेटा होता है ना अपर एपिडर्मिस में। एक बात बताओ, मोनोकॉट Leaf में अपर एपिडर्मिस में स्टोमेटा होता है। अब जब अपर एपिडर्मिस में स्टोमेटा है और पानी लॉस होने के चांसेस ज़्यादा हैं तो कोई ना कोई मशीनरी होनी चाहिए ना कि कम से कम पानी लॉस हो, तो उसके लिए है बुलीफॉर्म सेल्स, ठीक है। तो generally bulliform cells are present in upper epidermis, ठीक है। डाइकॉट Leaf की mesophyll tissue is divided into palisade and spongy, monocot की is not divided into palisade and spongy. तो बहुत ही इजी टॉपिक था आज, इसलिए मैंने मेंटी भी रखा है। देखते हैं आपको anatomy of flowering plant समझ आया है कि नहीं, ठीक है। तो सब के सब अब W W W dot Menti dot com पर जाओ और मेंटी कोड अप्लाई करो three six zero eight zero five.
Everybody चलो, एवरीबडी चले 360805। हाँ चलो लेट्स गो ऑन। चलो गाइस, अब मैं वेट कर रही हूँ सबका आने का, ठीक है। I am waiting for the players to join in, ठीक है। कोड है 360805। Go on to W W W dot Menti dot com और ये कोड अप्लाई करोगे और ज्वाइन कर लो अपने नाम से, ठीक है। All the best to everybody. जल्दी से ज्वाइन कर लो गाइस, मैं वेट कर रही हूँ आपका। और जिन जिन बच्चों ने लाइक बटन नहीं दबाया ज़रूर दबा दीजिए। आपको पता है ये वीडियोस आपकी लाइट प्लेलिस्ट में जाती हैं, तो आप कभी भी इन्हें देख सकते हैं, ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, right. Hurry up, hurry up, hurry up, join in. Anatomy of flowering plants के क्वेश्चंस हैं, हम कब से anatomy of flowering plants कर रहे हैं, राइट। अब तक तो आपको याद हो गए होंगे बहुत सारे क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए, कम से कम 30 बच्चे आ जाने चाहिए। अच्छा, मुझे चाहिए कि बहुत ही अच्छा परफॉर्म करो आप, ठीक है। Everybody has to perform really good. सिर्फ 23 बच्चे आए हैं। Hurry up and join, hurry up and join. चलो guys, I am starting the quiz then. 25 students have joined us, ठीक है। I am starting the quiz. All the best, all the best to everybody. पहला क्वेश्चन है, endodermis of dicot stem is. Dicot stem का एंडोडर्मिस कैसा होता है? Bundle sheath cells, mesophyll tissue, starch sheath, sclerenchymatous.
Nine, seven, six. So everyone has voted. Okay, yes, starch sheath है आंसर। और आप देख लो आप क्या गलती कर रहे हो। देखिए एंडोडर्मिस एक सिंगल लेयर होती है, है ना, एपिडर्मिस के नीचे एपिडर्मिस होता है, हाइपोडर्मिस होता है, कॉर्टेक्स होता है, फिर एंडोडर्मिस होता है। तो कल ही मैंने बताया था आपको कि डाइकॉट स्टेम में एंडोडर्मिस होगा या उसमें क्या होगी, स्टार्च शीथ होगी, है ना, राइट। बताया था कि नहीं बताया था? देखो endodermis of root has Casparian strip. Root के एंडोडर्मिस में क्या होगी, कैस्पेरियन स्ट्रिप्स होंगी क्योंकि उसमें सुबरिन प्रेजेंट होगा। और एंडोडर्मिस डाइकॉट स्टेम में क्या होगा, स्टार्च शीथ होगी, एक सिंगल लेयर होगी जिसमें स्टार्च प्रेजेंट होगा। तो endodermis of dicot stem has starch sheath, endodermis of root has Casparian strips. Monocot में तो कोई एंडोडर्मिस होता ही नहीं है, मोनोकॉट की स्टेम में कोई डिफरेंशिएशन होता ही नहीं है ग्राउंड टिश्यू का। ठीक है गाइस, तो सबको समझ आ गया? क्या सबको समझ आ गया कि स्टार्च शीथ होता है answer endodermis of dicot stem का? चलो आगे बढ़ते हैं। Let's move on to the next question. पहले उससे पहले लीडर बोर्ड देख लेते हैं कि किन किन बच्चों ने सही आंसर दिया है। वेरी गुड, यही बच्चे होते हैं जो हमेशा ही सही देते हैं। अजय कुलदीप, श्रेष्ठा मलेठी, अजय, अनदर अजय, कितने अजय हैं यार, स्ना, Pankaj, return of the epic footballer, अरे अपना असली नाम रखो बच्चे, तभी मैं आपको पहचानूँगी। समप्रीत, श्रेया एंड कशिश 0 पॉइंट्स पर हैं, ठीक है, पर बाकी जो 8 बच्चे हैं वो हमें दिख रहे हैं। सबसे फास्टेस्ट दिया अजय कुलदीप एंड श्रेष्ठा ने। Keep it up guys, keep it up. आगे बढ़े। In leaf of rose plant the stomata occur. In leaf of rose plant the stomata occur first, more on palisade surface, less on spongy surface, few on upper and more on lower surface, equally on both the surfaces, there is no stomata in the epidermis. जल्दी से आंसर कर दीजिए। Time is up guys. Very good. I think majority ने अगर ये समझ लिया है तो बहुत अच्छी बात है कि रोज डाइकॉट प्लांट है, ठीक है। अगर रोज डाइकॉट प्लांट है और आपको पता है डाइकॉट प्लांट की लीव्स कैसी होती हैं, डॉर्सी वेंट्रल, तो डॉर्सल सरफेस पे कम स्टोमेटा होगा, वेंट्रल सरफेस पे ज़्यादा होगा। डॉर्सल अपर सरफेस है और वेंट्रल लोअर सरफेस है। तीन चीज़ें आपको याद रखनी है कि रोज डाइकॉट है, ऐसे ही आपको डाइकॉट के एग्जाम्पल्स आने चाहिए मोनोकॉट के, आपको ये पता होना चाहिए कि डाइकॉट की लीव्स डॉर्सी वेंट्रल होती हैं, और आपको ये पता होना चाहिए डॉर्सल सरफेस अपर एपिडर्मिस होता है और वेंट्रल सरफेस लोअर एपिडर्मिस होता है। जब आपको ये तीनों चीज़ें पता है आपको ये क्वेश्चन आता है, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए। तो वेरी गुड, लीडर बोर्ड देख लेते हैं कौन-कौन है हमारे टॉपर्स।
आज तो मोराल बहुत डाउन है, बहुत डाउन है। पढ़कर नहीं आए ना आप सब लोग? पिछले टॉपिक्स नहीं पढ़कर आए guys? Tanya, Shubham, Simran, Satyam, Varsha, crushing agent, Shubham, Varsha again, क्या आप नहीं पढ़कर आए हैं? वेरी गुड वुल्फ मिस्टर, क्या है आपका नाम बच्चे? अपने असली नाम से आए कीजिए ताकि मैं आपको पहचान पाऊँ, ठीक है। जैसे मैं मलेठी को पहचान गई हूँ, अजय कुलदीप को जान गई हूँ, श्रेष्ठा, आदित्य, स्ना, सुहानी, अदिति, ये हमेशा इसी नाम से आते हैं, ठीक है। तो हमारे बीच में इंट्रैक्शन तभी बढ़ेगा ना जब आप अपने असली नाम से आएंगे, वुल्फ मिस्टर, ठीक है गाइस। वेरी गुड मलेठी, मलेठी टॉप कर रही है। आगे बढ़े। Vascular bundles in monocotyledons are considered closed because vascular bundles monocot में क्यों बंद होते हैं, क्लोज क्यों माने जाते हैं? There are no vessels with perforation, xylem is surrounded by phloem, a bundle sheath surround each bundle, cambium is absent. जल्दी से बता जी, बता दीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आ चुका है कि मोनोकॉट के वैस्कुलर बंडल्स को क्लोज क्यों बोलते हैं। Very good. So majority 15 people ने सही आंसर दिया है। Really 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 good guys. तो कैम्बियम जो होता है वो एब्सेंट होता है। जो बच्चे गलत आंसर कर रहे हैं प्लीज सुनिए, आप गलत क्यों कर रहे हैं बच्चे। मोनोकॉट में वैस्कुलर बंडल्स क्लोज होते हैं। क्लोज का मतलब है कोई कैम्बियम है ही नहीं। कैम्बियम नहीं होगा तो ना सेकेंडरी जाइलम ना सेकेंडरी फ्लोएम बनेगा, ना कॉर्क टिश्यू बनेगा, ठीक है। तो कभी आपने ग्रास को पेड़ बनते देखा है? नहीं ना। घास पेड़ क्यों नहीं बनती? हाँ, क्यों नहीं बनती? क्यों उसमें सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती? वुडी क्यों नहीं होती? वुडी इसलिए नहीं होती क्योंकि उसमें सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती, ठीक है। तो सेकेंडरी ग्रोथ सिर्फ किसका फीचर है? डाइकॉट्स का, मोनोकॉट्स में नहीं होता। और डाइकॉट्स में सेकेंडरी ग्रोथ क्यों होती है? क्योंकि उसमें कैम्बियम प्रेजेंट होता है, ओपन होता है। तो वैस्कुलर बंडल्स जो मोनोकॉट्स में होते हैं वो क्लोज्ड होते हैं। क्यों? क्योंकि कैम्बियम होता ही नहीं है। तभी तो हम बोलते हैं वैस्कुलर बंडल्स, हम बोलते हैं कॉन्जॉइंट, क्लोज्ड एंड डार्क स्टेम के केस में, और हम रूट के केस में क्या बोलते हैं? रेडियल, क्लोज्ड, एग्जैक्ट बोलते हैं ना मोनोकॉट्स में। क्लोज टर्म क्यों बोलते हैं? क्योंकि उसमें कैम्बियम एब्सेंट होता है, ठीक है गाइस। ओके, तो देखते हैं लीडर बोर्ड पर कौन है जो सही आंसर दे रहे हैं। Very good Malethi, Ajay, wolf mister, Ajay Kuldeep, ना, सुहानी, सैमप्रीत, श्रेया एंड सौम्या। तो हमारे पास मलेठी सबसे ऊपर है और सबसे फास्ट फिर से वुल्फ मिस्टर ने दिया। Very good. Ajay Kuldeep second, again Ajay Kuldeep fourth, Sna fifth, Suhani sixth, Shreya seventh, Sampreet eighth, Deepa ninth and tenth Saumya Sharma. Saumya you can do it, you can come up, really I believe in you. चलो दीपा, समप्रीत जो एट नाइन टेंथ है जल्दी से ऊपर आ जाओ, और जो ऊपर है वो अपनी पोजीशन बरकरार रखो, ठीक है।
Trichomes take part in, trichomes किस लिए पार्ट लेते हैं? Transpiration and exchange of gas, protection and reduction in transpiration, exudation of water drops and desiccation is the fourth option. जल्दी से आंसर कर दीजिए। चैट बॉक्स वाले बच्चों, क्या है आंसर ट्राइकोम्स वाला? जल्दी से बता दो। ट्राइकोम्स क्या होते हैं और ट्राइकोम्स किसमें मदद करते हैं? वेरी गुड और वेरी बैड, क्योंकि 15 बच्चों ने, मेजॉरिटी बच्चों ने सही आंसर दिया है। पर को-, बहुत सारे बच्चों को ये क्यों लगता है कि ट्रांस-, ट्राइकोम्स ट्रांसपीरेशन में मदद करेंगे? बच्चे ट्राइकोम्स तो ट्रांसपीरेशन प्रिवेंट करेंगे ना, वो एपिडर्मल अपेंडेजेस हैं स्टेम और Leaf पे। जैसे स्टेम के हेयर हो गए, स्टेम के ग्लैंडुलर ट्राइकोम्स हो गए, नॉन ग्लैंडुलर ट्राइकोम्स होंगे, ये तो ट्रांसपीरेशन रोकेंगे, है ना, और ये प्रोटेक्शन करेंगे। ये कभी-कभी आपको मैंने ये भी बताया था कि बहुत सारे कॉफ़ी वगैरह में ट्राइकोम्स जो होते हैं, टी वगैरह में या फिर आपके एप्पल में जो ट्राइकोम्स होते हैं वो क्या करते हैं, जो, जो भी ट्रीज़ हैं उनके लीव्स और स्टेम में, हाँ, वो कड़वापन रिलीज करते हैं ग्लैंडुलर ट्राइकोम्स, ताकि कोई उन्हें खाए ना, ठीक है। और साथ में ट्राइकोम्स जो होते हैं ट्रांसपीरेशन भी रोकेंगे, है ना, राइट, एक्सपोज नहीं होने दे रहे इस एपिडर्मिस के सरफेस को। तो ट्राइकोम्स जो होते हैं रूट हेयर यूनिसेलुलर होते हैं और ट्राइकोम्स जनरली मल्टीसेलुलर होते हैं, ठीक है गाइस। तो बहुत ही अच्छे, ये मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी थी। देखते हैं किन बच्चों ने सही दिया है। मलेठी, अजय, स्ना, सुहानी, श्रेया, सौम्य शर्मा, आदित्य, श्रेष्ठा। इस बार सौम्य शर्मा फास्टेस्ट थी, वेरी गुड, एंड मलेठी फर्स्ट है। आगे बढ़ते हैं बच्चे, ये क्वेश्चंस एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट हैं। Companion cells are associated with, companion cells किसके साथ एसोसिएटेड हैं? Sieve elements, vessel elements, trichomes, guard cells. Hurry up and answer everybody. 3, 2, 1. So time is up guys. Very good, sieve elements, and very bad for those 10 students who have got confused. Companion cells बच्चे दोस्त हैं sieve elements के, जैसे आपके best friends आपके साथ रहते हैं, आपको गाइड करते हैं, वैसे companion cells sieve elements के साथ रहते हैं और companion cells में न्यूक्लियस होता है और sieve elements में न्यूक्लियस नहीं होता।
Sieve elements sieve cells की ट्यूब बनाते हैं, सीव ट्यूब बोलते हैं जिसे, और सीव ट्यूब में न्यूक्लियस नहीं होता चाहे वो लिविंग है, ठीक है, ओके। तो उनके साथ क्या होते हैं, कंपेनियन सेल होते हैं, ताकि कंपेनियन सेल टर्जिडिटी मेंटेन कर सके, प्रेशर मेंटेन कर सके। लोडिंग करते हैं और अनलोडिंग करते हैं शुगर्स की सीव ट्यूब में, ठीक है गाइस। तो कंपेनियन सेल का आंसर क्या होना चाहिए था, सीव एलिमेंट्स। ये हमने कौन से टॉपिक से पढ़ा था, ये हमने पढ़ा था परमानेंट tissues में, कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू में, ठीक है। बहुत सारे बच्चों ने सही आंसर दिया है, वेरी गुड। और मलेठी फास्टेस्ट हैं, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं। Vascular bundles in monocot stem are, monocot stem में वैस्कुलर बंडल्स कैसे होते हैं बच्चे? Close radial and endarch, open conjoint and exarch, close conjoint and endarch, open radial and exarch. देखते हैं किन किन बच्चों ने मुझे ध्यान से सुना है, ठीक है। जल्दी से बता दीजिए कि मोनोकॉट स्टेम में वैस्कुलर बंडल किस तरह के होते हैं। Three two one, yes, time is up guys. Vascular bundles सिर्फ चौदह बच्चों ने सही दिया है, क्लोज्ड। अभी मैंने बताया, अभी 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 कि डाइकॉट में होते हैं ओपन वैस्कुलर बंडल, मोनोकॉट में क्लोज्ड होते हैं। यार कब तक मैं बताती रहूंगी कि monocot closed vascular bundle, dicot open vascular bundle. Open मतलब सेकेंडरी ग्रोथ, क्लोज मतलब नो सेकेंडरी ग्रोथ। बच्चे अब तक तो समझ आ जाना चाहिए आपको, है ना। कॉन्जॉइंट का मतलब कि जाइलम और फ्लोएम एक ही रेडियस पर है, ठीक है, अलग-अलग रेडियस पे नहीं है। और एंडार्क का मतलब है कि प्रोटोजाइलम जो है वो कहाँ की तरफ है, पिथ की तरफ है, है ना, और मेटाजाइलम बाहर की तरफ है। तो इसीलिए आपका आंसर होना चाहिए था सी, राइट। रेडियल हो नहीं सकते, ओपन हो नहीं सकते, तो आंसर क्या होना चाहिए था, सी। रेडियल हमेशा रूट्स में होते हैं, याद करवाया था ना guys, R for root, R for radial, ठीक है, ओके। लवप्रीत सिंह मैम मैं स्टेम और रूट में कंफ्यूज हो जाता हूँ। चलो करते हैं, आखिरी में मैं रिवीजन करती हूँ तीनों की, रूट की भी, स्टेम की भी, Leaf की भी, ठीक है। तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी जिनको भी कंफ्यूजन है, ठीक है। मलेठी, अजय, स्ना, अजय, आदित्य, सुहानी, पंकज, आदित्य, अदिति, श्रेष्ठा, कंचन, वेरी गुड। पंकज फास्ट हैं और सबसे पहले मलेठी ने आंसर दिया। चलो आगे बढ़े।
Large empty cells which respond to water stress in grasses are, कौन से सेल्स ऐसे होते हैं जो लार्ज और एम्प्टी होते हैं, वाटर स्ट्रेस को रिस्पॉन्ड करते हैं? Bundle sheath cells, bulliform cells, guard cells, undifferentiated mesophyll cells. बच्चे अभी तो गलत हो सकता है उज़ैर, पर बाद में गलत ना हो एग्जाम्स टाइम में, है ना? ठीक है, ध्यान से सुना करो, अपनी कंसंट्रेशन पावर बढ़ाओ बच्चों, ठीक है। चलो देखते हैं क्या है आंसर। ये गलत नहीं होना चाहिए, ये सबका सही होना चाहिए। Thank God, कम से कम 20 बच्चों ने सही दिया और मुझे सुना है। बाकी बच्चे आप मेरे को बिल्कुल नहीं सुन रहे हैं, सॉरी टू से, आप बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे, आप सिर्फ तुक्के मार रहे हो। बुलीफॉर्म सेल्स अभी पढ़ाया है ना, मैंने कहा ना बुलीफॉर्म सेल्स ग्रासेस में होते हैं, अपर एपिडर्मिस में, और क्या करते हैं वो इनकर्निंग ऑफ Leaf करते हैं ताकि सरफेस एरिया कम से कम हो Leaf का, ताकि ट्रांसपीरेशन कम से कम हो। तो बुलीफॉर्म सेल्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये मोनोकॉट्स में होते हैं, अपर एपिडर्मिस में, जनरली इन ग्रासेस, ठीक है। ओके चलो गुड गाइस, वेरी गुड। आगे बढ़े लीडर बोर्ड की तरफ। लीडर बोर्ड में मलेठी सबसे ऊपर है। Malethi is doing really well. Ajay, Malethi, Sna, Aditya, Pankaj, Suhani, Aditi and Kanchan, very good. Aditi fastest थी और मलेठी टॉप पर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Ground tissue is undifferentiated in, जो ग्राउंड टिश्यू होता है वो किस में अनडिफरेंशिएटेड होता है? Dicot stem, monocot root, dicot root, monocot stem, ठीक है। जल्दी से आंसर कीजिए कि किसमें अनडिफरेंशिएटेड होता है। पहले तो आपको पता होना चाहिए अनडिफरेंशिएटेड का मतलब क्या है, फिर आप आंसर कर पाएंगे जब आपके दिमाग में सारी फोटोज छपी होंगी। Time is up. आप बच्चे कंफ्यूज हो गए हैं मोनोकॉट रूट और मोनोकॉट स्टेम में। बच्चे मोनोकॉट रूट में तो प्रॉपर ग्राउंड टिश्यू डिफरेंशिएटेड था, एंडोडर्मिस था, पेरिसाइकिल था, पिथ था, याद करो पिथ बहुत बड़ा था, है ना, था ना सब कुछ, राइट। मोनोकॉट स्टेम में अनडिफरेंशिएटेड था, याद करो मोनोकॉट स्टेम, अभी मैं आपको पिक्चर दिखाती हूँ, अभी सारी रिवीजन कराती हूँ, याद हो जाएगा, ठीक है। मोनोकॉट स्टेम में ग्राउंड टिश्यू डिफरेंशिएटेड नहीं होता, डाइकॉट स्टेम में होता है। डाइकॉट स्टेम में ग्राउंड टिश्यू में क्या होता है, हाइपोडर्मिस होता है, कॉर्टेक्स होता है, एंडोडर्मिस होता है, पेरिसाइकिल होता है, पिथ होता है, मेडुलरी रेज होती है।
ये सब कुछ भी नहीं होता मोनोकॉट में। मोनोकॉट में आपका एपिडर्मिस होता है, हाइपोडर्मिस होता है और बाकी सारा कॉर्टेक्स होता है, ठीक है। कोई भी एंडोडर्मिस नहीं होता, कोई भी पेरिसाइकिल नहीं होता, कोई भी पिथ, कोई भी मेडुलरी, ऐसा कुछ नहीं होता। तो मोनोकॉट स्टेम कोई भी डिफरेंशिएशन नहीं होता, आप नहीं बता सकते कि कौन सी कौन सी ग्राउंड टिश्यू है, ठीक है गाइस। तो आंसर है मोनोकॉट स्टेम। ओके, चलो देखते हैं। मलेठी, अजय, स्ना, अजय, अदिति, पंकज, सुहानी, दीपा, श्रेष्ठा, आदित्य। वेरी गुड, मलेठी फर्स्ट हैं अभी तक और स्ना सेकंड पोजीशन पे आ चुके हैं और अजय ने फास्टेस्ट दिया है। Pankaj, Suhani, Deepa, Shrestha, Aditya, come on, you can do it, you can also top, Aditi also, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। In barley the vascular bundles are, barley क्या होता है बच्चे, पता है किसी को बार्ले क्या होता है? Open and scattered, closed and scattered, open and ring, closed and ring. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछले सालों में आ चुका है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। Time is up. एक बात बताओ, बार्ले क्या है? बार्ले क्या है? बाजरा। बाजरा क्या है? मोनोकॉट। मोनोकॉट में कैसा बंडल होगा? क्लोज्ड, राइट, और स्कैटर्ड। रिंग शेप तो डाइकॉट स्टेम की खासियत है, स्कैटर्ड किसकी खासियत है? मोनोकॉट स्टेम की खासियत है, है ना। रिंग शेप तो डाइकॉट स्टेम की खासियत है, कल ही बताया था, राइट। स्कैटर्ड वैस्कुलर बंडल होते हैं और क्लोज्ड होते हैं क्योंकि मोनोकॉट है, तो आंसर होगा क्लोज्ड एंड स्कैटर्ड। जो 10 बच्चे हैं जिन्होंने सही दिया है, I am really proud of you, I am really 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 proud of you, I am happy, ठीक है। तो देखते हैं मलेठी, अजय, अजय, अदिति और फर्स्ट कौन है? Malethi. Very good guys, congratulate Malethi. और टॉप 10 बच्चों को मेरा कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने सबको बीट करके टॉप 10 पोजीशन हासिल की है, रियली गुड। और मलेठी मेरी हर क्लास में आती हैं और ध्यान से सुनती हैं, this is why Malethi is the ranker today, ठीक है। तो कोशिश कीजिए बच्चे कि हर क्लास में ध्यान से सुनिए, अच्छे नोट्स बनाइए और एक एक पॉइंट जो मैं बोलती हूँ वो एक क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, जो जो पॉइंट मैं बोलती हूँ वो एक क्वेश्चन बन सकता है। तो सोचो मैम इस पे ऐसा क्वेश्चन कैसे दे सकती है, इस टॉपिक पे क्वेश्चन कैसा आ सकता है। तो जब आप ऐसे पढ़ने लग जाएंगे कि आप समझेंगे टॉपिक, उसके बाद समझने के बाद आप कोशिश करेंगे कि इस टॉपिक पे कैसा क्वेश्चन आ सकता है, तो आप ज़रूर ज़रूर मेंटी टॉप करेंगे, ठीक है गाइस। ओके।
चलो अब जिन बच्चों को नहीं समझ आ रहा कि कंफ्यूजन हो रही है, उन बच्चों के लिए अब मैं रिवाइज करूंगी dicot stem, dicot root, monocot stem and monocot root. ठीक है guys, okay, is everybody ready? Is everybody ready for the revision? सब एक बार थम्स अप दे दीजिए चैट बॉक्स में अगर आप रेडी हैं dicot stem, dicot root, monocot stem and monocot root करने में। Leaf हम अभी कर रहे हैं, ठीक है गाइस। तो देखिए ये है आपकी, ये है आपकी डाइकॉट रूट। मेरे को कैसे पता चल गया? मेरे को सिर्फ शक्ल देख के पहचानना है, है ना? मेरे को सिर्फ अगर शक्ल देख के पहचानना है तो मैं कैसे पहचानूंगी? देखिए मेरे को पता चल जाएगा कि डाइकॉट रूट कैसे, क्योंकि इसमें सिर्फ चार वैस्कुलर बंडल है, दिख रहे हैं? सिर्फ चार वैस्कुलर बंडल दिख रहे हैं, वन टू थ्री फोर, सिर्फ चार, टेट्रा कंडीशन है। तो ये मेरे को पहले बारी में ही पता चल जाएगा कि ये डाइकॉट रूट है, क्योंकि कम वैस्कुलर बंडल होते हैं और मोनोकॉट में ज्यादा वैस्कुलर बंडल होते हैं। तो मेरे को सिर्फ शक्ल देख के पता चल गया कि ये पॉली आर्च कंडीशन है, क्योंकि इसमें ज्यादा वैस्कुलर बंडल है, है ना। तो सिर्फ शक्ल देख के मेरे को ऐसे पता चल गया। दूसरी बात, इसकी पिथ देखो कितनी कम है, कितने कम सेल्स है पिथ में। इसकी पिथ देखो कितनी बड़ी है। तो पिथ जो होती है डाइकॉट रूट में कम होती है, मोनोकॉट रूट में बहुत ही वेल डिफाइंड होती है, ठीक है, फाइन। बाकी सब सेम है, बाकी सब बिल्कुल सेम है। रूट हेयर सेम है, एपिडर्मिस सेम है, कॉर्टेक्स सेम है, एंडोडर्मिस सेम है, पेरिसाइकिल सेम है, राइट। प्रोटोजाइलम मेटाजाइलम सेम है, क्योंकि प्रोटोजाइलम जो है बाहर की तरफ है, मेटाजाइलम अंदर की तरफ है। दोनों में दोनों रूट्स हैं, तो दोनों में कौन सी कंडीशन होगी? एक्स आर्क। एक्स आर्क का मतलब है R for root, R for radial and X arc condition, मतलब प्रोटोजाइलम बाहर की तरफ, मेटाजाइलम अंदर की तरफ, टुवर्ड्स द पिथ, ठीक है। तो रूट में रेडियल वैस्कुलर बंडल्स होंगे। तो मुझे कैसे पता चलेगा ये रूट का है? जब आपको ये डायग्राम दिया जाएगा आपको कैसे पता चलेगा ये रूट का है? आपको पता चल जाएगा ये रूट का है, आपको रेडियल बंडल्स दिख जाएंगे, आपको जाइलम और फ्लोएम अलग अलग साइड पे दिख, अलग अलग रेडियस पे दिखेंगे, इससे आपको पता चल जाएगा रूट है। उसके बाद आपको कैसे पता चलेगा कि डाइकॉट रूट है और मोनोकॉट रूट है? डाइकॉट रूट में कम वैस्कुलर बंडल्स होंगे और मोनोकॉट में ढेर सारे वैस्कुलर बंडल्स होंगे। तो डाइकॉट में दो होंगे, चार होंगे, छह होंगे मैक्स टू मैक्स, और मोनोकॉट में छह से ज्यादा होंगे, पॉली आर्च कंडीशन, ठीक है गाइस, ओके। अब आपको समझ आ जाएगा मोनोकॉट रूट और डाइकॉट रूट में फर्क। वेरी गुड। अब हम स्टेम की बात करते हैं। देखिए डाइकॉट स्टेम और मोनोकॉट स्टेम में क्या फर्क है, पिक्चर से देखने से ही पता चल रहा है। आप कहते हो आप कंफ्यूज होते हो, देखो ना डाइकॉट स्टेम में क्या है।
पहली बात, आपको ये कैसे पता चलेगा ये स्टेम का और रूट का नहीं है? कैसे पता चलेगा? आपको ये दिख जाएगा ना कि इसमें प्रॉपर क्या है, देखिए मेटाजाइलम, प्रोटोजाइलम और फ्लोएम ऐसे हैं, फ्लोएम बाहर की तरफ, जाइलम अंदर की तरफ, तो कॉन्जॉइंट और कोलैटरल वैस्कुलर बंडल्स हैं, राइट। और ये कैसे पता चलेगा ये डाइकॉट है? क्योंकि इसमें केम्बियम है, जहां पर केम्बियम आ गया वहां पर पता चल गया ये डाइकॉट है। मोनोकॉट स्टेम में क्या होगा? प्रोटोजाइलम, प्रोटोजाइलम अंदर की तरफ होगा और मेटाजाइलम बाहर की तरफ होगा। इसमें भी प्रोटोजाइलम अंदर की तरफ, मेटाजाइलम बाहर की तरफ, तो एंड आर्च कंडीशन होगी। एंड आर्च कंडीशन यहाँ पर भी होगी, end arch condition monocot stem में भी होगी, ठीक है। Monocot stem and dicot stem दोनों में एंड आर्च कंडीशन होगी और इसमें फ्लोएम और xylem closed vascular bundle, cambium है ही नहीं। एक ये फर्क पता चल जाएगा। दूसरा देखो बच्चे, डाइकॉट स्टेम कितनी डिफरेंशिएटेड है। ग्राउंड टिश्यू में आपको एंडोडर्मिस दिख रहा है, पेरिसाइकिल दिख रहा है, पिथ दिख रहा है, सब दिख रहा है, मेडुलरी रेज दिख रहा है, पर आपको ग्राउंड टिश्यू में तो ऐसा कुछ नहीं दिख रहा। ग्राउंड टिश्यू में आपको स्कैटर्ड वैस्कुलर बंडल दिख रहे हैं, है ना, जैसे आपका स्कैटर्ड वैस्कुलर बंडल्स हैं और प्रॉपर पैरेन्काइमा सेल्स हैं, कोई भी डिफरेंशिएशन नहीं है ग्राउंड टिश्यू का। वहीं आपको इसमें रिंग शेप में नहीं दिख रहे वैस्कुलर बंडल्स, रिंग शेप में नहीं दिख रहे, रिंग शेप में दिख रहे हैं ना, देखो ये देखो ये रिंग बन रही है ना, ये रिंग, तो ये जो रिंग बन रही है ये रिंग क्या है? इस रिंग में आपको एंडोडर्मिस के अंदर रिंग में वैस्कुलर बंडल्स प्रेजेंट है और यहाँ पर स्कैटर्ड है। तो ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट डिफरेंस है कि डाइकॉट की स्टेम में आपको रिंग में वैस्कुलर बंडल्स दिखेंगे और मोनोकॉट में स्कैटर्ड दिखेंगे। डाइकॉट में आपको क्या दिखेगा? प्रॉपर ग्राउंड टिश्यू डिफरेंशिएटेड दिखेगा, मोनोकॉट में डिफरेंशिएशन नहीं होगा। ठीक है गाइस, आई थिंक अब मैं आपको बहुत ही अच्छे से समझा चुकी हूँ dicot stem, monocot stem, dicot root and monocot root. ये ncert के डायग्राम्स अब आपकी नोटबुक में बन जाने चाहिए, ठीक है। अब आपको अच्छे से समझ आ चुका है, डिफरेंस टेबल्स बन जाने चाहिए, ठीक है गाइस। ओके, आई होप आप सबको ये वीडियो बहुत पसंद आई है, ठीक है, ओके। और हर सुबह 9 बजे आपको आना है मेरी क्लास के लिए। कल हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं, वो है सेकेंडरी ग्रोथ। अगर आप सेकेंडरी ग्रोथ मास्टर करना चाहते हैं, अगर आप सेकेंडरी ग्रोथ को बहुत अच्छे से समझना चाहते हैं, तो ज़रूर पिछली वीडियोस देख कर आइए। जब आप पिछली वीडियोस देख कर आएंगे, स्पेशली इनिशियल वाली, तो आप ये समझ पाएंगे, ठीक है। मेरी क्लास हर सुबह 9 बजे होती है, फिर उमेश सर की, फिर सुमित सर की, फिर केमिस्ट्री की। ये है दूसरी क्लास का, ट्वेल्थ क्लास का टाइम टेबल आप फोटो ले सकते हैं, अलार्म लगा सकते हैं और टेलीग्राम ग्रुप पर हमें ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहें। ठीक है गाइस, unacademy सब्सक्रिप्शन अब भी ले लीजिए बच्चे, बहुत टाइम बीत चुका है, आपको रिकॉर्डिंग्स देखनी पड़ेंगी और रिकॉर्डिंग्स देखना थोड़ा सा बोरिंग हो सकता है जो चैप्टर्स कवर हो चुके हैं। ठीक है, और रिकॉर्डिंग्स देखोगे कि अभी का पढ़ोगे तो बहुत ज़्यादा क्या हो जाएगा, लोड हो जाएगा आपके ऊपर। तो बेस्ट है जल्दी से जल्दी ज्वाइन कीजिए, आपको बेस्ट ऑप्शन मिल रहा है एग्जाम्स क्लियर करने का। बच्चे आपके इलेवेंथ के एग्जाम्स तो होंगे, अभी चाहे सिलेबस रिड्यूस हो गया है पर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में तो आएंगे ना ये चैप्टर्स, आएंगे कि नहीं आएंगे? आएंगे, राइट। तो इसीलिए अभी से तैयारी जमकर शुरू कर दो। काल करे सो आज कर, आज करे सो अब कर। ठीक है गाइस, तो अगर आपको मेरे से लाइव इंट्रैक्शन करना है, अगर आपको मेरे से डाउट क्लासेस पूछनी है, अगर आपको मेरे से टेस्ट सीरीज और एनालिसिस चाहिए कि आप चाहते हो कि बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो, मेगा क्विजेज हों, वीकली क्विजेज हों और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार तरीके से हम biology को प्यार करें और एक एक वर्ड ncert का, ncert एग्जाम्पलर का और एक्स्ट्रा भी बढ़े, ठीक है, अगर आप ये सब चाहते हो, everything you want, then you should buy Unacademy subscription. ठीक है, ओके। अगर आप यूट्यूब पर पढ़ रहे हो आपकी नॉलेज बढ़ रही है, पर यूट्यूब और प्लस पे पढ़ोगे तो सोचो क्या हो जाएगा, धमाकेदार कॉम्बिनेशन होगा, आपको कोई नहीं रोक सकता हंड्रेड ऑन हंड्रेड हर सब्जेक्ट में लाने से, ठीक है, और कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स क्लियर करने से। तो unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड कीजिए, इंस्टॉल कीजिए। जब आप इंस्टॉल करेंगे तो आप प्लस पर जाएंगे, जब आप प्लस पर जाएंगे तो अपना गोल चूज़ कीजिए और जब गोल चूज़ करेंगे तो आप पर है, आप सिक्स मंथ्स का लेंगे, ट्वेल्व मंथ्स का लेंगे, आपकी ऑप्शन है, पर मैं सिक्स और ट्वेल्व का आपको रिकमेंड करूंगी। और guys, what is my code, tell in the chat box, क्या है मेरा code, what is my referral code? Crushing aim, Harshita, Lovepreet, Kanchan, Satyam, Varsha, what is my code, जल्दी जल्दी बताइए चैट बॉक्स में। हाँ, Simran live, yes it is Simran live. ठीक है, जब आप मेरा कोड अप्लाई करेंगे तो आप मेरे को, मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, ठीक है, ओके, तो सिक्स मंथ्स का आपको ten percent off and twelve months का भी, और वन मंथ में भी और थ्री मंथ्स में भी। ठीक है गाइस, ओके एवरीबडी, चलो great, very good. It's in caps Prakriti, the code is in caps, okay. हाँ, और बच्चे सब्सक्राइब ज़रूर करना है चैनल को, जिन जिन बच्चों ने सब्सक्राइब नहीं किया लाइक ज़रूर कीजिए, एक लाइक, एक शेयर और एक सब्सक्राइब सबको करना है, ठीक है everybody. Okay guys, bye bye, take care, will meet tomorrow with a new topic. ज़रूर पढ़ कर आना, तभी आपको वो टॉपिक बहुत ही अच्छे से समझ आएगा। ठीक है गाइस, बाय बाय।